एपिसोड थ्री की स्टार्टिंग में हम नोजू और तोगुआ को देखते हैं। नोजू टेबल पर रखे फूड की पिक क्लिक कर रहा था, लेकिन उसने कैमरा की जगह पर वीडियो का ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया था। वो तोगुआ से पूछता है, मैं पिक्चर्स क्लिक नहीं कर पा रहा हूँ, क्या तुम इस कैमरा को सेट करने में मेरी हेल्प करोगे? लेकिन तोगुआ अपने ही मोबाइल से पिक क्लिक करने लग जाता है। नोजू कहता है, तुम इतने क्यूट डिजर्ट के साथ इस ओल्ड मैन की पिक्चर क्यों क्लिक कर रहे हो? बट तोगुआ उसकी बात को इग्नोर करता है और पिक्चर क्लिक कर रहा होता है। नोजू परेशान होकर उससे पूछता है, तुम इतनी पिक्चर्स क्यों क्लिक करते हो? तोगुआ कहता है, क्योंकि लड़कियां ऐसा ही करती हैं। नोजू कहता है, सही कहा, हम दोनों अभी यंग लड़की का रोल प्ले कर रहे हैं ना, बट मैं अब इस गेम से बोर हो रहा हूँ। ये सुनकर तोगुआ नोजू की तरफ देखता है। नोजू कहता है, मैंने रियलाइज किया है कि तुम्हें भी अब इस गेम में ज्यादा मजा नहीं आ रहा है। देन वो फूड खाने लगता है। फिर कहता है, आई थिंक अब मैं अपने चाइल्डहुड और मेरे साथ हुई डरावनी बीच फर्क कर सकता हूँ और अब मैं अपने एज के बारे में भी ज्यादा नहीं सोचता हूँ। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, इसके लिए तुम्हारा थैंक्स। You know, अब तक मैं जानने की कोशिश कर रहा था कि आखिर असली खुशी और लाइफ जीना किसे कहते हैं। तोगुआ कहता है, तब तो हम ये गेम तब भी खेल सकते हैं जब आप अस्सी साल के हो जाएंगे। नोजू कहता है, लेकिन क्या तब तक तुम मेरे साथ रहोगे? तोगुआ कहता है, मैं खुशी से रहूंगा। नोजू स्माइल करने लगता है। तोगुआ कहता है, आई थिंक हमारा ये एंटी एजिंग का गेम सक्सेसफुल रहा है। नोजू कहता है, हाँ, और इसमें तुमने मेरी बहुत की है। तोगुआ कहता है, तब तो फिर आपको मुझे इसके लिए फीस देनी चाहिए ना। नोजू कहता है, ऐसी बात है तो फिर बताओ तुम्हारी कितनी फीस है। तोगुआ कहता है, मैं मजाक कर रहा था। नोजू कहता है, देन फिर मैं अपनी बॉडी से पे कर सकता हूँ। ये सुनकर तोगुआ शॉक रह जाता है। नोजू कहता है, मैं तुम्हारे लिए फिजिकल लेबर बन सकता हूँ और तुम्हारे घर के काम में तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ। तोगुआ कहता है, तो आपका मतलब ये था, लेकिन तुम्हारे घर पर जाना थोड़ा वियर्ड होगा ना। तोगुआ कहता है, मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, अब जब चाहे मुझसे मिलने आ सकते हैं। वैसे आप कब आएंगे? नोजू कहता है, क्यों ना आज ही तुम्हारे घर चले। तोगुआ कहता है, आज, और उसके फेस का एक्सप्रेशन चेंज हो जाता है। फिर नोजू उसकी पिक क्लिक करने लगता है, लेकिन फिर से वो वीडियो सेट कर देता है। अगले सीन में दोनों तोगुआ के घर जा रहे होते हैं। तोगुआ कहता है, मेरा अपार्टमेंट उतना अच्छा नहीं है। नोजू कहता है, एटलीस्ट तुम्हारे पास हॉटपॉट तो होगा ना। तोगुआ कहता है, शायद होगा। थोड़ी देर बाद वो अपार्टमेंट पहुंच जाते हैं। तोगुआ नोजू को थोड़ी देर बाहर वेट करने को कहता है। फिर अगले सीन में दोनों घर के अंदर होते हैं। नोजू किचन में डिनर तैयार कर रहा होता है और तोगुआ टेबल डेकोरेट कर रहा था। नोजू पूछता है, क्या तुम्हें स्पाइसी फूड पसंद है? तो कहता है, हाँ। नोजू फिर उसमें और स्पाइसेस ऐड कर देता है। तोगुआ पूछता है, आप क्या बना रहे हैं? नोजू कहता है, ये एक कोरियन डिश है। फिर कहता है, डिनर तैयार होने तक तुम टीवी क्यों नहीं देख लेते? तोगुआ कहता है, इसकी जरूरत नहीं है। थोड़ी देर बाद नोजू तोगुआ के लिए डिनर सर्व करता है। तोगुआ ये देखकर खुश हो जाता है और डिनर खाने लगता है। नोजू पूछता है, तुम्हें ये कैसा लगा? तोगुआ कहता है, ऐसा डिनर तो मैं हर रोज खाना चाहूंगा। नोजू कहता है, ये सुनकर अच्छा लगा कि तुम्हें ये पसंद आया। तोगुआ कहता है, मिस्टर नोजू, आपने तो कहा था कि आपकी कोई हॉबीज नहीं है, लेकिन क्या आपको कुकिंग करना भी पसंद नहीं है? नोजू कहता है, वेल मैं कुकिंग का फैन नहीं हूँ, लेकिन मुझे खुद के लिए कुक करना अच्छा लगता है। तोगवा कहता है, इसमें क्या डिफरेंस है? इसका एग्जाम्पल देते हुए नोजू कहता है, दोबांग जियांग एंड गो जियांग ये दोनों ही कोरियन चिली पेस्ट है, लेकिन सभी इसे यूज करना पसंद नहीं करते हैं। तोगवा कहता है, जियांग जियांग सुनकर तो मुझे ऐसा लग रहा है जैसे ये किसी पांडा का नेम हो। ये सुनकर नोजू हंसने लगता है और कहता है, आई बेट कि यहाँ कहीं ना कहीं पैंडा जरूर होगा। तोगवा कहता है, फिर क्यों ना हम किसी दिन जू चले। नोजू कहता है, ठीक है, वेल क्या तुम और लेना चाहोगे? जू कहता है, ऑफ कोर्स, और उससे पूछता है, क्या आप हर रोज ऐसा ही फैंसी खाना खाते हैं? नोजू कहता है, अगर ये फूड तुम्हें फैंसी लग रहा है तो खाने में मैंने काफी एफर्ट लगाया है जो कि सफल रहा। तोगवा टीज करते हुए कहता है, आप तो एक ब्राइड बनने के लिए पूरी तरह से रेडी हैं। नोजू कहता है, मुझे ब्राइड नहीं बनना है, मुझे ग्रूम बनना है। वैसे तुम भी एक अच्छे हस्बैंड बन सकते हो। तोगवा कहता है, जब मैं यहाँ आ रहा था तो मुझे लगा कि तुम्हारा रूम मुझे साफ करना होगा, बट तुम्हारा रूम तो पूरी तरह से स्पॉटलेस है एंड I am sure कि जब तुमने मुझे बाहर वेट करने को कहा था तो तुमने यहाँ की चीजें हटा दी है। तोगवा कहता है, और आप ऐसे प्रिटेंड कर रहे थे जैसे आप कुछ जानते ही नहीं है। नोजू कहता है, वेल तुम मुझसे क्या छुपाना चाहते थे, क्या वो कोई गलत चीज थी? ये सुनकर तोगवा को ठसका लगता है। नोजू हंसने लगता है। फिर तोगवा पूछता है, एंड मिस्टर नोजू आपका क्या, क्या आप ऐसा कुछ करते हैं? ये सुनकर नोजू जो कि बियर पी रहा था वो कफिंग करने लगता है और कहता है, ये कोई गर्ल्स टॉक नहीं है। तोगवा कहता है, अभी अभी तो आपने कहा था कि हमें यंग गर्ल्स की तरह प्रिटेंड करने की कोई जरूरत नहीं है, तो फिर क्यों ना हम बॉय टॉक्स करें। नोजू कहता है, लेकिन हम अब यंग नहीं है। तोगवा कहता है, मैं उस पर्सन को इमेजिन करता हूँ जिसे मैं लाइक करता हूँ। नोजू कहता है, वेट, तुम ये क्या कह रहे हो, मुझे ये जानने की जरूरत नहीं है कि मेरा एम्प्लॉय किसके बारे में सोचता है। तोगवा कहता है, और मैं कोई गलत चीज नहीं देखता। नोजू कहता है, बस करो, हम इस बारे में बात नहीं करेंगे। नेक्स्ट सीन में नोजू डिशेस वॉश कर रहा था। तोगवा कहता है, माफ कीजिए, आपको मेरे लिए डिशेस भी वॉश करनी पड़ रही है। नोजू कहता है, कोई बात नहीं, ये मेरा तरीका है thanks कहने का। तोगवा कहता है, अगली बार के लिए मैं एप्रॉन खरीद कर रखूंगा ताकि आप मेरे लिए डेली बना सके। नोजू कहता है, क्या तुम मुझे अपना हाउस कीपर बनाना चाहते हो? तो पहले मुझे दिखाओ कि तुम्हें कुकिंग और जियांग जियांग कितना पसंद है। तोगवा कहता है, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि आप यहाँ दोबारा आए ताकि मैं आपको ये फायर दिखा सकूं। नोजू कहता है, ठीक है, मैं दोबारा आऊंगा, आप प्रॉमिस करते हैं ना? ठीक है, मैं प्रॉमिस करता हूँ। देन इसके बाद नोजू अपने घर में होता है और तोगवा की कही हुई बातों के बारे में सोच रहा होता है। फिर उसे मैसेज करता है कि वो अगले संडे उसके घर दोबारा आएगा, बट तोगवा उसके मैसेज का कोई रिप्लाई नहीं करता है। वो सोचता है कि शायद अब तक वो सो गया होगा। नेक्स्ट मॉर्निंग वो ऑफिस जाने के लिए रेडी होता है और फिर से मैसेज बॉक्स को चेक करता है, बट अभी भी कोई रिप्लाई नहीं आया था। सडनली उसे छींक आने लगती है और उसकी तबीयत खराब हो जाती है, इसलिए वो मास्क पहनकर ऑफिस जाता है। वो ऑफिस से वापस आते वक्त भी मैसेज बॉक्स चेक करता है, लेकिन अब भी उसे कोई रिप्लाई नहीं आया था।
नेक्स्ट डे जब वो ऑफिस आता है तो देखता है कि तोगुआ एक एम्प्लॉय से बात कर रहा था, लेकिन जब वो नोजू को देखता है कि उसने मास्क लगाया हुआ है तो वो उसके पास आता है और उससे पूछता है आपको क्या हुआ, क्या आपको कोल्ड हो गया है? नोजू कहता है हाँ, लेकिन अभी ये प्रोजेक्ट ज्यादा इम्पोर्टेंट है। तोगुआ कहता है मैंने ये सब कुछ कवर कर लिया है, आपको बस ये फाइल चेक करना है क्लाइंट से मिलने से पहले। नोजू कहता है ठीक है। इसके बाद वो वॉशरूम में होता है और कहता है मैं इतना इरिटेट क्यों फील कर रहा हूँ। फिर अगले सीन में तोगुआ उसके पास आता है और लंच के लिए पूछता है। नोजू कहता है आज मेरा मन नहीं है। तोगुआ कहता है आप श्योर हो कि आप ठीक हो? नोजू कहता है हाँ, और मिस्टर किरीसामा ने मुझे लंच के लिए इनवाइट किया है। तोगुआ कहता है ठीक है और वहाँ से चला जाता है। लंच के बाद तोगुआ एक फाइल लेकर आ रहा था, लेकिन नोजू उसे अवॉइड करता है और दूसरे एम्प्लॉयज के पास जाकर बात करने लगता है। फिर एक एम्प्लॉय उसे ड्रिंक पर चलने के लिए पूछती है तो दूसरा एम्प्लॉय कहता है हमें बहुत बुरा लग रहा है क्योंकि मिस्टर तोगुआ हमारे इस पार्टी में नहीं आ पा रहे हैं। नोजू कहता है ठीक है मैं चलूंगा। Then next में सभी रेस्टोरेंट में होते हैं और ड्रिंक कर रहे होते हैं। सडनली वहाँ तोगुआ आता है। वो सब उसे देखकर कहते हैं मिस्टर तोगुआ आपने आने में देर कर दी, हम बस यहाँ से निकलने वाले हैं। तोगुआ पूछता है मिस्टर नोजू कहाँ है? एक एम्प्लॉय बताती है कि उनकी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी इसलिए वो यहाँ से जल्दी चले गए, अब तक तो वो घर पहुँच गए होंगे। तोगुआ ये सुनकर तुरंत वहाँ से बाहर आता है। दूसरी तरफ नोजू अपने मोबाइल पर वही तोगुआ का वीडियो देख रहा था जो उसने सडनली रिकॉर्ड कर लिया था। तभी वहाँ तोगुआ पहुँचता है तो वो देखता है नोजू रेस्टोरेंट के बाहर ही बैठा हुआ था। वो उसके पास जाता है तो नोजू तुरंत अपना मोबाइल अपने में रख लेता है और पूछता है तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तोगुआ कहता है मैं आपको घर ड्रॉप कर देता हूँ। नोजू कहता है मैं उतना ड्रंक नहीं हूँ, लेकिन आपको फीवर है ना, मैं आपके लिए टैक्सी बुला देता हूँ। इसके बाद वो नोजू के घर पहुँचते हैं। तोगुआ कहता है आपको सिर्फ आराम करना चाहिए और के लिए अल्कोहल नहीं पीनी चाहिए। नोजू इसके लिए तोगुआ को thanks कहता है। तोगुआ कहता है ठीक है अब मैं चलता हूँ। नोजू कहता है आज रात यहाँ रुक सकते हो और सोने के लिए फुटॉन बेड का यूज कर लेना। लेकिन तोगुआ मना कर देता है और कहता है मेरे पास चेंज करने के लिए क्लोथ्स नहीं है। नोजू कहता है ऐसी बात है, वेल तुम वहाँ क्या कर रहे थे, तुमने तो हमारे साथ आने से मना कर दिया था ना। तोगुआ कहता है मैंने देखा कि आपकी तबीयत कुछ ज्यादा ही खराब है, फिर भी आप ड्रिंक करने के लिए जा रहे हैं और वहाँ से अकेले ही निकल गए थे, इसलिए मुझे आपकी फिक्र हो रही थी। नोजू उसे हर चीज के लिए thanks कहता है। तोगुआ कहता है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, बाय the way आप मुझे अवॉइड क्यों कर रहे हैं? आज आपने मुझसे भी अच्छे से बात नहीं की, सिर्फ वर्क के बारे में पूछा, आप मुझे अवॉइड कर रहे थे ना, लेकिन क्यों, क्या मैंने कुछ गलत किया है? नोजू कहता है I am sorry, लेकिन मैं तुम्हें अवॉइड नहीं कर रहा था, मैं बस तुम्हारे पर्सनल लाइफ में इन्वॉल्व नहीं होना चाहता हूँ और अब हमने एंटी एजिंग का गेम भी कंप्लीट कर लिया है। मैं बिना इन्विटेशन के तुम्हारे घर भी चला गया और लेट नाइट तुम्हें मैसेज भी किया, कुछ भी हो लेकिन मैं बस तुम्हारा एक बॉस हूँ ना, और ऐसा करना मुझे वियर्ड लगता है। तोगुआ कहता है इसमें कुछ वियर्ड नहीं है और मिस्टर नोजू आप मेरे सिर्फ बॉस नहीं है बल्कि आप मेरे लिए एक स्पेशल पर्सन है, मैं आपकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ इवन ऑफिस के बाहर भी, तो इसीलिए anti ageing game, late night message करना और वीकेंड पर मिलना ये सब मैं खुद चाहता था। नोजू कहता है वेल मुझे लगता है कि अगर तुम्हारा बॉस बूढ़ा हो जाए तो ये बुरा होगा। तोगुआ कहता है मिस्टर नोजू आई थिंक हमें वो एंटी एजिंग का गेम कुछ दिन और खेलना चाहिए। और क्या आप जंग जंग के लिए संडे को फ्री हैं? नोजू कहता है, तुम्हें इस बारे में कैसे पता, तुमने तो मेरे मैसेज का रिप्लाई भी नहीं किया था। ये सुनकर तोगुआ शौक रह जाता है और कहता है, क्या आपने मेरा मैसेज रीड नहीं किया था? मैंने रिप्लाई किया था। नोजू कहता है, लेकिन मुझे कोई रिप्लाई नहीं मिला था, मैंने तो बार बार चेक किया था। अगर मैं तुम्हारा स्पेशल बॉस हूँ तो तुम्हें मुझे क्विकली रिप्लाई देना चाहिए था ना। ये देखो मेरा मैसेज बॉक्स भी एम्प्टी है। तोगुआ कहता है, तो इसीलिए आप मुझसे नाराज थे? नोजू इस बात का कोई जवाब नहीं दे पाता है। तोगुआ फिर उसका मोबाइल चेक करता है और बताता है कि आपने रॉन्ग अकाउंट ओपन किया हुआ है, इस ऐप में आपके तीन अकाउंट है, मैंने आपको इसके जीमेल के बारे में बताया था, फिर भी आपने तीनों अकाउंट ओपन करके रखे हुए हैं, बट आपने इसके नोटिफिकेशंस ऑफ हैं। वेल आपको हमारे चैटिंग वाले अकाउंट को चेंज कर देना चाहिए, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा जब मैं आपको रिप्लाई करूंगा। ये सुनकर नोजू एम्बेरस फील करने लगता है। तोगुआ उसे वो अकाउंट ओपन करके देता है जिस पर उसने मैसेज किए थे। फिर नोजू इसके लिए उसे सॉरी कहता है। तोगुआ कहता है, शायद अब से मुझे आपको कॉल करना चाहिए, मैसेज नहीं। नोजू फिर से उससे माफी मांगता है। तोगुआ कहता है, कोई बात नहीं, अब आपको सो जाना चाहिए, और वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद नोजू उस मैसेज को रीड करने लगता है जो तोगुआ ने उसे सेंड किए थे और मन में कहता है, शायद मैं ऐसा बिहेव इसीलिए कर रहा था क्योंकि मेरा दिमाग अभी एक यंगर की तरह सोच रहा है, बट सडनली मेरा मूड चेंज हो जाता है और मैं जल्दी ही टायर्ड फील करने लगता हूँ। ऐसा कहने के बाद वो मोबाइल बंद करके सो जाता है। उसके सो जाने के बाद वहाँ तोगुआ फिर से वापस आता है और टेबल पर रखी की को उठाता है और चेक करता है कि नोजू सोया है या नहीं। फिर उसके पास जाता है और सॉफ्टली उसके नेक पर किस करता है और उसे ब्लैंकेट उड़ाकर वहाँ से चला जाता है। और यहीं पर ये एपिसोड भी खत्म हो जाता है। तो कैसा लगा आपको ये एपिसोड? आई होप कि पसंद आया हो। नेक्स्ट एपिसोड भी मैं जल्दी आपके साथ शेयर करूंगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.